इसे जिले में अन्य लोगों का होसला भी बढ़ा और आपसे प्रेणा भी मिली बहुत से ऐसे हैं जो कई कई दिनों तक घर नहीं जा पाए अपने घरवालों से नहीं मिल पाए कई लोगों ने अपने परिवार के एहम सदस्यों अपने करीबियों को खोया भी है इस मुश्किल के बीच आपने अपने कर्तव्य को सर्वोच्च प्रात्फिकता दी है अभी आपसे मैं कई साथियों से अपने अनुभव सुनने का मुझे अवसर मिला वैसे मेरे सामने काफी लोग हैं लेकिन हर एक को तो संबव नहीं हुआ है लेकिन हर एक के पास कुछ ने कुछ नाया था कुछ ने कुछ इनोवेटीव था और अपने तरीके से रास्ते खोजे थे और सफलता के लिए यही सबसे बड़ा काम को होता है कि आप मुल्भूत विचार को कितना लोकलाइज बना करके सेट परके उसका उप्योग करते हैं कई अच्छे इनोवेटीव प्रयास है जिन लोगों का आज बात करने का मोका नहीं मिला है उनके पास भी बहुत कुछ होगा मेरा आप सबसे आगरह है का बिना संकोच आपको लगता है कि जो चीज आपने अच्छी की है अच्छे डंक से की है वो मुझे जुरूर भेजिये लिख करके मेरे तक पहुँचाईए और मैं इसका अन्य जिलों में उप्यों कैसे हो इसकी जरूर चिंता करूँगा क्योंकि आपकी मेहनत आपके इनोवेशन ये देश के भी काम आने चाहिए और मुझे विश्वास है आज जितनी बाते मेरे सामने आई इसी बहुत सी बाते हैं जो हमें काम आएगी और इसलिए मैं आपसे इंतजार करूँगा कि आप अपनी कुछ चीजे जुरूर मुझे मेरे से सहर करिए आपके हर प्रयास की मैं भूरी भूरी प्रसमसा करता हूँ सराना करता हूँ साथियों हमारे देश में जितने जिले हैं उतनी ही अलग-अलग चुनोतियां भी हैं एक तरह से हर जिले के अपने अलग चैलेंजिज हैं आप अपने जिले के चैलेंजिज को बहुत बहुतर तरीके से समझते हैं और इसलिए जब आपका जिला अगर जितता है तो मतलब देश जितता है जब आपका जिला करोन को हराता है तो देश करोना को हराता है अन्य इसलिए जिले का मिजाज गाउं गाउं में एक मेसेज कि मेरा गाउं मैं कोरोना मुक्त रखूंगा मेरे गाउं में मैं कोरोना को प्रवेश्ट नहीं करने दूँगा ये गाउं के लोग संकर्ब लें और गाउं के लोग जिस प्रकार से विवस्ताय करते हैं मैं तो हिराम था पिछने बार जबकि ये कालखन था और पता नहीं था कि इस स्थिती में कैसे करना फिर भी हमने गाउं में एग्रिकल्चर सेक्टर के लिए कोई लोगडाउन नहीं लगाया था और मज़ा यह है कि खेतों में गाउं के लोग काम करते थे तो खेत में भी सोशल डिस्टंसिंग के साथ खेती के काम शुरू किये थे पिरली बार आपको याद होगा मतलब हमारे गाउं कितनी तेजी से संदेश को पकड़ भी लेते हैं और अपनी जरूरत के हिसाब से उसको बोडिफाई करके पका कर लेते हैं गाउं की यह थाकत है मैंने देखा है आज भी कई गाउं ने अपने हाँ आना जाना सब बहुत अच्छे रंग से मैनेज किया है गाउं की जरूरत के लिए एक या दो लोग बाहर जाते हैं चीजे लेकर के आते हैं गाउं में बार देते हैं और गाउं मेंसे कोई मेवान भी आये तो उसको पहले बार रखते हैं गाउं की अपनी एक ताकत होती है उस ताकत का अपना उप्योग होता है और मैं साथ कहना चाहूँगा कि कोरोना के खिलाफ इस उद्ध में आप सब लोग एक बहुत महत्पपण भूमी काम है आप एक तरह से इस युद्ध के फिल्ड कमांडर है जैसा कि किसी भी युद्ध में होता है फिल्ड कमांडर बड़ी योजना को मुर्त रुप देता है जमीन पर उस लड़ाई को लड़ता है परिस्तिती के अनुसार निल्ड लेता है आप सब भारत की इस लड़ाई के महत्पण फिल्ड कमांडर के रूप पर आज नेतरुत्व समाल रहे हैं और इस वाइरस के खिलाफ हमारे हत्यार क्या है हमारे हत्यार है लोकल कंटेंड मेंट जोन एग्रेसिव टेस्टिंग और लोगों तक सही और पूरी जानकारी हॉस्पिटल्स में कितने बेड़ उपलब्द है कहां उपलब्द है ये जानकारी आसानी से उपलब्द होने पर लोगों की सहुलियत बढ़ती है इसी तरह काला बाजारी पर लगाम हो ऐसे लोगों पर सक्त कारिवाई हो या फ्रंट लाइन वर्कस का मोरल हाई रक्तर उन्हें मोबिलाइज करना हो एक फिल कमांडर के रूप में आपके प्रयांप पूरे जिले को मजबुती देते हैं फ्रंट लाइन वर्कस को आपके कंडक्ट और एक्षन से प्रेणा मिलती है उनका भरोसा और बढ़ता है मैं आपसे एक और बात कहना चाहूंगा अगर इसलिए अगर आपको कहीं लगता है कि सरकार द्वारा बनाई पॉलिसी में जीलास तर पर किसी इनोवेशन की जरूरत है उस इनोवेशन में से पॉलिसी को ताकत मिलेगी तो मेरा आपको खुली छूटे आप जुरूर कीजिए अगर ये इनोवेशन आपके जिले की सानिय जरूरतों के हिसाब के हैं तो उसे उसी हिसाब में करिए अगर आपको लगता है कि आपने जो इनोवेशन किया है वो पूरे प्रदेश के लिए या पूरे देश के लिए बेनिफिशन है तो उसे सरकार तक भी पहुँचाईए अगर आपको अपने अनुभवों से तेजी से बदलती परिस्तित्यों के हिसाब से पॉलिसीज में किसी सुधार की जुरुत लगती है तो उसका भी फिडबेक जरूर पहुँचाईए बिना संकोच पहुँचाईए क्योंकि ये लड़ाई ऐसी है कि हम सम मिलकर के सोचेंगे सम मिलकर के नई नई चीज़े ले आएंगे साथियों आपके जीले की सफलता बाकी जीलों के लिए एक उधान बन सकती है उनकी भी मदद कर सकती है कोरोना से निपटने के लिए जो भी बेस्ट प्रक्टिसेज हैं उनको भी हमें एड़ अड़ आप करते चलना है आपके बहुत से साथि ऐसे जीलों में होंगे जहां कोरोना संकरमान पिक पर पहुँचने के बाद अब कम हो रहा है उनके अनुभवों से सिख कर आप अपने जीलों में अपनी रणनिती को और मजबूत करते रहेंगे तो कोरोना के खिलाब लड़ाई और आसान होगी साथियों इस समय कई राज्यों में कोरोना संकरमान के आँकड़े कम हो रहे हैं कई राज्यों में बड़ भी रहे हैं कम होते हैं आकड़ों के बीच हमें जादा सतर्क रहने की जरूत है बीते एक साल में करीब करीब हर मिटिंग में मेरा यही आगर रहा है कि हमारी लड़ाई एक जीवन बचाने की हैं हमारी जिम्मेदारी संकरमान को फैलने से रोकने की भी है और ये तभी संभव है जब हमें संकरमान की स्केल की सही चानकारी होगी टेस्टिंग, ट्रैकिंग, आइसोलेशन, ट्रीट्मेंट और कोविड एप्रोप्रेट बिहेवियर इस पर लगातार बल देने रहना ज़रूरी है कोरोना की इस दूसरी वेव में अभी ग्रामीर और दुर्गम छेत्रों में हमें बहुत ध्यान देना है इसमें फिल्ड में बिताया हुआ आप सभी का अनुभव और आपकी कुशलता ये बहुत काम आने वाली है हमें गाउं गाउं में जागुता भी बढ़ानी है और उन्हें कोविड के इलाज की सुविधाओं से भी जोड़ना है बढ़ते हुए केसों के और संसाधनों की सिमाओं के बीच लोगों की अपेक्षाओं को उचीत समाधान देना हमारी सबसे बड़ी प्रास्विक्ता है सारी चुनोतियों के बीच समाध के सबसे निचले छोड़ पर खड़े व्यक्ती का चहरा ध्यान में रखते हुए हमें काम करना है उसका कौश्ट दूर हो उसको मदद मिले हमें ऐसी व्यवस्ताओं को और मजबूत करना है इस बहुत बड़े वर्ग तक जब प्रशासन का एक भी व्यक्ती पहुचता है तो या उससे संपर करता है उसकी बात सुनता है तो उससे बहुत बड़ा विश्वास जगता है बिमारी से लड़ने की उसकी ताकत कई कुना बढ़ जाती है जैसे हम देखते हैं जब होम आईश्वलेशन में रहरे परिवार के पास प्रशासन के लोग अक्सिमेटर लेकर जाते हैं दवाएं लेकर जाते हैं तो उसकी खोज खबर लेते हैं तो उस परिवार को संबल मिलता है क्या हम अकेले नहीं हैं साथ योग कोवीड के अलावा आपको अपने जीले के हर एक नागरित की इज ओफ लिविंग का भी ध्यान रखना है हमें संक्रमन को भी रोकना है और दैनीक जीवन से जुड़ी जरूरी सप्लाई को भी बे रोट टोक चलाना है इसलिए स्थानियस तरपर कंटेन्मेंट के लिए जो भी गाइडलाइज जारी की गई है उनका पालन कराते सबैं इस पर भी गौर करना है कि गरीब को परिशानी कम से कब हो किसी भी नागरित को परिशानी नाब है साथ योँ पी-म केर्स के माध्यम से देश के हर जिले के अस्पतालों में आक्सिजन प्लांट लगाने पर तेजी से काम किया जा रहा है कई अस्पतालों में ये प्लांट काम करना शुरू भी कर ज़ते भी चन्डिगर का हमने सुना कितना बेनिफिट हुआ हूँ और इसलिए आप से मेरा आगर है कि जिस भी जिलो को ये प्लांट एलोट होने वाले हैं वहां हर ज़रूर तैयारी पहले से पुरी होने पर आक्सिजन प्लांट और तेजी से सेट अप हो जाएगे अस्पतालों में आक्सिजन मोनिटरिंग कबिटी जितना सही काम करेगी उतना ही आक्सिजन का सही इस्तेमाल हो पाएगा साथ्योटी का करान कोविड से लडाई का एक ससक्त माध्यम है इसलिए इससे जुड़े हर ब्रह्म को हमें मिल करके उसको निरस्त करना है कोरोना के टीके की सप्लाई को बहुत बड़े स्तर पर बढ़ाने के निरंतर प्रयास किये जा रहे हैं वैक्सिनेशन के लेकर व्यवस्ताओं और पक्रियाओं को हेल्थ मिनिस्ट्री लगातार स्ट्रीम लाइन कर रही है कोशी ये हैं कि अगले पंदरा दिन का शेडूल राज्यों को एडवांस में मिल जाए इससे आपको भी पता रहेगा कि जीले में कितने लोगों के लिए वैक्सिन उपलब्द होने जा रही है और आपको किस हिसाब से तैयरी करनी है वैक्सिन बेस्टेज रोकने में जीलास तरप और सही प्रबंदन की भूमिका के बारे में भी आप अच्छी तरह जानते हैं आपके सहयोग से वैक्सिन बेस्टेज पूरी तरह रोक सकती है इतना ही नहीं आप्टिमम यूटिलाइजेशन की दिशा में हम सफलता पुर्बद आगे बढ़ सकते हैं सात्यों ये समय एक प्रशासक के समत ही एक हुमेन रिसोर्स और लॉजिस्टिक मैनेजर के रुपे भी आपकी भूमिकाव को टेश कर रहा है मेडिकल से जुड़ी सपलाई ही नहीं बलकि आपके जिले में दूसरी जरूरी सपलाई भी परियाप्त हो ये बहुत जरूरी है बरसाथ के मोसम में हम सब जानते हैं कि आप जो रोज मर्रा सरकार के कामों में जुड़े होते हैं लेकिन जैसे ही जुण महिना सामने आना शुरू होता है आपका ध्यान मोसम, बारिस क्या हो सकता है क्या कर उसमें जाता ही है काफी आपको एटेंशन देना पड़ता है और इस बार भी बारिस अब सुरू होने जा रही है तो स्वाभाविक आपको बरसात के मौसम की जो चुनोतियां है जो एक्स्ट्रा आपके लिए बरड़न भी होती है जिम्यवारी भी होती है और इसलिए आपको बहुत तेजी से अपनी जरूरतों को मैप करना है और जरूरी प्रबंद करना है अब कई बार तेज बारिस के कारण बिजली चली जाती है और कहीं अस्पताल में बिजली चली गई तो बहुत बड़ा संकट हो जाएगा ऐसे समाएं तो यह चीजें अभी से हमको सोचनी पड़ेगी चुनोति बड़ी है लेकिन हमारा होसला उससे भी बड़ा है और हमारा रिस्पोंस न भूतों न भविश्यति ऐसा ही होना मिलेंगे अभी करोना के खिलाब आपको जो अनुभों मिलेंगे वो भविश्यति में भी आपके भी और देश के भी बहुत काम आने वाले हैं इन अनुभों का सही इस्तिमाल करके आप आगे भी देश की बड़ी सेवा कर सकते हैं मुझे विश्वास हैं कि आपके सहीयोग से आपके कुशल नेतृत्व से आपके कुशल प्रबंदन से भारत करोना के खिलाब इस लड़ाई में मजबूती से आगे बढ़ेगा मुझे खुशी है कि आज सभी जोजी राजी से मिटिंग में हैं उनके सभी मुख्मंतियों ने भी समय निकाला जब कारकेम की रचना कर रहे थे तब लग रहा था कि मुख्मंतियों का समय इसमें व्यस्ता करने की जरूत नहीं है क्योंकि जिले के लोगों से बात करना आपता है वो तो जानते ही थे लेकिन फिर भी इस विशे के प्रती गंभीरता को लेकर के संबेदी संचला को लेकर के मुख्मंत्री भी इसमें जुड़े हैं यह बहुत ही स्वागत योग्या है मैं सभी आदर्य मुख्मंत्रियों का भी रुजय से अभार व्यक्त करता हूँ और मुख्मंत्री जी के मारदर्शन में आपकी जिले की सारी टीमें एक विश्वास के साथ संकल्प के साथ एक एक गाउं को कोरोना से बचाना है इस मंत्र को लेकर करके आप आगे बढ़ें और तेजी से रिकवरी रेट बढ़ें तेजी से पॉजिटिव केसों की संख्या बढ़ें तेजी से टेस्ट जादा हो इन सभी बातों पर बल देते हुए हम सभलता की दिशा में एक भी प्रयास न छोड़े एक भी प्रयोग न छोड़े मुझे विश्वास है कि जो आप से सुना है उसमें आत्म विश्वास भी है अनुभव भी है नए-ने तोर तरीके भी है यह सारी चीजे अपने आप में बहुत बड़ा विश्वास पदा करती है मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और बहुत बड़ा काम है फिल में रहना है आपके स्वास्त का भी जुरूर ख्याल रखिये अपने परिबार जनों के स्वास्त का भी ख्याल रखिये और आप जिक्षेत्र को समाल रहे हैं वहां के एक एक को बनाए रखने में आपका नितुरुत्व काम आए इसी अपेक्षा के साथ बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत शुक्ताम नाए